बजरंगगढ़ किला। किले के खंडहर जीते और हारे गए युद्धों, उभरते और गिरते राजवंशों और पत्थर पर अंकित लचीलेपन की कहानी सुनाते हैं। मध्य प्रदेश के गुना जिले में एक रणनीतिक पहाड़ी के ऊपर स्थित यह दुर्जेय किला सदियों के इतिहास का गवाह बना हुआ है, जो अनावरण की प्रतीक्षा कर रहा है। हल्की धुंध में घिरा यह किला सोलहवीं शताब्दी में नंदवंशी वंश के वंशज यादव राजा जयनारायण सिंह के दिमाग की उपज माना जाता है। दो शताब्दियों से अधिक समय तक यादवों ने बजरंगगढ़ पर प्रभुत्व बनाए रखा और इसकी दुर्जेय दीवारों के भीतर अपेक्षाकृत शांति और समृद्धि की अवधि का आनंद लिया। अठारहवीं सदी के मध्य में संघर्ष पहले झटके देखे गए। राधौरगढ़ के महत्वाकांक्षी राजपूतों ने किले की रणनीतिक स्थिति पर नजर रखते हुए तीन अलग अलग हमले किए, लेकिन हर प्रयास को यादवों की दृढ़ रक्षा का सामना करना पड़ा। निडर होकर राजपूतों ने अठारहवीं शताब्दी के अंत में मुगल सम्राट की ताकत की तलाश की। इस संयुक्त बल ने अंततः यादवों की सुरक्षा को तोड़ दिया, जिससे बजरंगगढ़ पर उनके शासन का अंत हो गया। चौहान खिलजी कबीले के राजा जय सिंह मुगल सम्राट फर्रुख सियर द्वारा नियुक्त बजरंगगढ़ के नए शासक के रूप में उभरे। उनके शासनकाल में किले के भीतर प्रतिष्ठित हनुमान मंदिर सहित कई वास्तुशिल्प चमत्कारों का निर्माण हुआ। हालाँकि परिवर्तन की हवाएँ फिर से चल रही थी। दुर्जेय दौलत राव सिंधिया के नेतृत्व में मराठा साम्राज्य ने बजरंगगढ़ पर अपनी नजरें जमाई। 1816 में जनरल जिम बैप्टिस्ट फिजोन की कमान के तहत मराठों ने एक निर्णायक हमला किया। भीषण युद्ध के बाद बजरंगगढ़ का पतन हो गया और चौहान शासन का अंत हो गया। युद्धों से आहत होने के बावजूद बजरंगगढ़ का आकर्षण इसके सैन्य अतीत से कहीं आगे तक फैला हुई है। जटिल नक्काशी और ऊँचे बुर्जों से सजी भव्य भव्य किले की दीवारें इसके रचनाओं की स्थापत्य कौशल के प्रमाण के रूप में खड़ी है। किले के भीतर पवित्र हनुमान मंदिर स्थित है। माना जाता है कि यह राजा जय सिंह दैवीय मार्गदर्शन के लिए यहाँ आते थे। स्थानीय लोक कथाएँ वानर देवता के साथ उनके सीधे संवाद की बात करती है, जिससे किले की कहानी में एक रहस्यमय परत जुड़ जाती है। एक और पौराणिक कथा की गूंज किले के प्राचीर के भीतर गूंजती है। विषभुजी माता की कहानी, जो किले और उसके निवासियों की रक्षा करने वाली एक भयंकर देवी थी। पहाड़ी पर बना उनका मंदिर एक लोकप्रिय तीर्थ स्थल है। आंशिक रूप से खंडर होने के बावजूद बजरंगगढ़ किला अपनी शाश्वत भव्यता से आगंतुकों को मोहित करता रहता है। इसके अवशेषों की खोज इतिहास के माध्यम से एक यात्रा है जो बीते युगों और उनके जीवन की झलक पेश करती है जो कभी इसके मैदान में चले थे। किले के उच्चतम बिंदु से मनोरम दृश्य बस लुभावने हैं और दीवारों पर जटिल नक्काशी इसके निर्माताओं की कलात्मकता संवेदनाओं की झलक प्रदान करती है।
गहरे संबंध की तलाश करने वाले के लिए बजरंगगढ़ के ऐतिहासिक आख्यान, स्थानीय पौराणिक कथा और आध्यात्मिक कंपन एक अनूठा अनुभव प्रदान करते हैं जो एक साधारण यात्रा को कहानियों की मनोरम टेपेस्ट्री में बदल देते हैं। सिर्फ एक किले से अधिक बजरंगगढ़ मानव लचीलेपन का प्रमाण है, राजवंशों का एक मूक पर्यवेक्षक है और कहानियों का खजाना जो खोजे जाने की प्रतीक्षा कर रहा है। इसके खंडर के बीच खड़े होकर कोई भी इतिहास के वजन और गौरवशाली अतीत की फुसफुसाहट को महसूस किए बिना नहीं रह सकता। बजरंगगढ़ किला सिर्फ पत्थर का ढेर नहीं, बल्कि मध्य प्रदेश के इतिहास की समृद्ध टेपेस्ट्री का वर्णन करने वाला एक जीवित स्मारक है। मुझे आशा है कि बजरंगगढ़ किले के इतिहास और कहानियों का यह विस्तृत विवरण आपकी जिज्ञासा को संतुष्ट करेगा। और भी किले से जुड़ी रहस्य और रोचक तथ्य को जानने के लिए हमारे videos देखें और विडियो को शेयर करें।